जय हिंद दोस्तों, संविधान के कुछ mahatvpurn anuchhed देखेंगे। स्टार्ट करते हैं अनुच्छेद वन। अनुच्छेद वन क्या कहता है? अनुच्छेद वन घोषणा करता है कि भारत राज्यों का संघ होगा। जैसे राज्य हैं, आप देख रहे हैं भारत में वर्तमान में 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो भारत, ये जो अनुच्छेद वन है, ये यही घोषणा करता है कि भारत राज्यों का संघ होगा। सेकंड है नए राज्यों के प्रवेश या स्थापना का प्रावधान। नए राज्यों का प्रवेश और स्थापना, जैसे आपने देखा गोवा पुर्तगालियों से लिया गया, सिक्किम हो गया, ठीक है, तो बहुत सारे राज्य लिए गए, उन्हीं का प्रवेश, यानी कि अब जैसे भारत पीओके को, पाकिस्तान को अपने में मिला ले, तो ये क्या हो जाएगा, नए राज्य हो जाएँगे, इनका प्रवेश या फिर स्थापना, ठीक है। इसका प्रावधान कहाँ किया गया है? अनुच्छेद दो में किया गया है। अनुच्छेद तीन क्या कहता है? संसद विधि द्वारा नए राज्य बना सकती है। संसद विधि के द्वारा, किसको अधिकार है नए राज्य बनाने का? संसद को। किसके माध्यम से? विधि के माध्यम से नए राज्यों नए राज्य बना सकती है तथा पहले से अवस्थित राज्यों के क्षेत्र सीमाओं नामों में परिवर्तन कर सकती है। जैसा कि आप देख सकते हैं, आ, कुछ आ, कुछ समय पहले भारत में नौ यूटी, सात यूटी, फिर नौ यूटी, अब जाके आठ यूटी हो गई है ना। इस तरह से ये संसद को अधिकार दिया गया है राज्यों की, राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं, नामों में परिवर्तन करने का और नए राज्यों के बनाने का या स्थापना करने का। संवि नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है ये फोर्थ इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, फिफ्थ इम्पोर्टेंट है। संविधान के प्रारंभ होने के समय भारत में रहने वाले वे सभी व्यक्ति यहाँ के नागरिक होंगे जिनका जन्म भारत में हुआ हो, जिनके पिता या माता भारत के नागरिक हों या संविधान के प्रारंभ के समय भारत में रह रहे हों। अब हमारा अनुच्छेद पाँच क्या कहता है? ये यूं ये कह रहा है कि संविधान के प्रारंभ होने के समय, यानी संविधान कब प्रारंभ हुआ हमारा 1950 को, तो संविधान के प्रारंभ होने के समय भारत में रहने वाले वे सभी व्यक्ति यहाँ के नागरिक होंगे जिनका जन्म भारत में हुआ हो या जिनके माता-पिता भारत के नागरिक हों। जैसे जन्म भी नहीं हुआ हो लेकिन माता-पिता भारत के नागरिक हों, जन्म कहीं बाहर हुआ हो, तो वे भी संविधान के प्रारंभ के समय भारत में रह रहे हों। कौन रह रहे हों? माता-पिता, ठीक है, तो उनके जो बच्चे हैं वो भारत के नागरिक माने जाएँगे, ठीक है। नेक्स्ट है अनुच्छेद तिरपन, संघ की कार्यपालिका संबंधी शक्ति राष्ट्रपति में निहित रहेगी। जो संघ की कार्यपालिका शक्ति है, कार्यपालिका मतलब जो, जो आ, आ, हमारी लॉ बनाती है, कार्यपालिका जो हमारी संसद है, लॉ बनाती है और जो प्रधानमंत्री और उसकी मंत्रिपरिषद होती है, वे सारी शक्तियाँ राष्ट्रपति में निहित रहेंगी। नेक्स्ट है, उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होगा। क्या है अनुच्छेद चौसठ क्या कहता है? उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होगा। जो उपराष्ट्रपति होते हैं वो राज्यसभा के अध्यक्ष होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अनुच्छेद चौहत्तर, एक मंत्रिपरिषद होगी, जैसा कि आप देखते हैं प्रधानमंत्री और उसकी मंत्रिपरिषद कहा जाता है, जिसके शीर्ष पर प्रधानमंत्री रहेगा, जिसकी सहायता एवं सुझाव के सुझाव के आधार पर राष्ट्रपति अपने कार्य को संपन्न सॉरी सहायता एवं सुझाव के आधार पर राष्ट्रपति अपने कार्य को संपन्न करेगा। जैसे जो मंत्रिपरिषद होती है वो राष्ट्रपति को सलाह देती है, उसी के आधार पर राष्ट्रपति अपने कार्य को संपन्न करते हैं। राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद के लिए किसी सलाह के पुनर्विचार को आवश्यक समझ सकता है। राष्ट्रपति है, अगर कोई मंत्रिपरिषद सलाह दे रही है राष्ट्रपति को, तो वो उसे ये भी कह सकता है कि भाई एक बार विचार कर लो आप, पर पुनर्विचार के पश्चात दी गई सलाह के अनुसार वह कार्य करेगा। लेकिन जब उसने पुनर्विचार करके मंत्रिपरिषद ने राष्ट्रपति को कह दिया कि आप ऐसा करो, तो फिर वो करने के लिए बाध्य होंगे। इससे संबंधित किसी विवाद की परीक्षा किसी न्यायालय में नहीं की जाएगी। अब राष्ट्रपति या फिर कोई और व्यक्ति ये नहीं पूछ सकता कि मंत्रिपरिषद ने राष्ट्रपति को क्या सलाह दी। ये मंत्रिपरिषद और राष्ट्रपति के बीच का मामला होता है, ठीक है। तो आज हमने अनुच्छेद एक, दो, तीन, पाँच, तिरपन, चौसठ और चौहत्तर पढ़े। नेक्स्ट हम आगे देखेंगे। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेशन में जरूर बताना। जय हिंद, जय भारत।